नमस्कार दोस्तों सुआगत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवा में मैं करुणा आज ही वीडियो लेकर आई हूँ 12th क्लास के पेंटिंग सब्जक्ट के स्टूडेंट्स के लिए बिटा हम आपके सेकिंड रम के सलिबस का लास चेप्टर आज इस वीडियो में पढ़ेंगे चेप्टर का नाम है समकालीन आधुनिक भारते कलाकारों की मूर्तियां इससे पहले हम समकालीन आधुनिक भारते कलाकारों के चित्र और छापा चित्र पढ़ चुके हैं बिटा कुछ की बुक में ये chapter number 13 है और कुछ की बुक में ये chapter number 14 है जिन्होंने new print की बुक ये ली है तो बिटा मैंने पहले मैं आपको बता दूँ कि चित्र और छापा चित्र में क्या अंतर होता है तो बिटा चित्र एक बार में एक ही बनता है लेकिन छापा print क्या होता है उ और उस स्टेंसिल की मदद से जितने भी चाहें प्रिंट्स लिये जा सकते हैं जब तक कि वो स्टेंसिल खराब न हो जाए अब बात कर लेते हैं चित्र और मूर्ती में क्या डिफ्रेंस होता है बचे तो चित्र आपका द्यूई आयामी यानि की 2D शेप में होता है और मूर्ती आपकी 3D शेप में होती है यानि की उसके अंदर तीनों आयाम होते हैं लंबाई चोड़ाई और उसकी मोटाई देखो पिटा हम चित्र को नहीं उठा सकते मतलब हम सिर्फ चित्र को देख सकते हैं महसूस कर सकते हैं लेकिन हम चित्र को ऐसे हाथ से पकड़ के उठा नहीं सकते लेकिन क्या है कि मूर्ति को हम देख भी सकते हैं चारो तरफ से उसको महसूस भी कर सकते हैं और उसको चारो तरफ से छूबी सकते हैं, और अगर वो हलकी है, तो उसको उठा भी सकते हैं, अब आप लोग कहोगे, कि हम तो चित्र उठा लेते हैं, है ना, लेकिन अगर आप थोड़ा ध्यान से देखें, तो आप चित्र को नहीं उठाते हो, आपने वो चित्र जिस पर बनाया होता है, आप उसको उठाते हो, ठीक है, अगर आपने वो शीट पर बनाया है, तो आप शीट उठाओगे, आपने अगर वो किसी कैन्वास पर बनाया है, तो आप कैन्वास को उठाओगे, है ना, गत्ते पर बनाया है, तो गत्ते को उठाओगे, क्यूंकि उन चीजों की अपनी मोटाई होती है, चित्र 2D शेप में होता है, उसकी अपनी कोई उचाई या मोटाई नहीं होती, तो ये था डिफरेंस चित्र और मूर्ती में बिटा, अब हम तेखेंगे कि मूर्तिया हम बना किस-किस चीज से सकते ह तो कुछ तो यहां आपको दिये ही हुए है, कि आप पत्थर से बना सकते हो, धातू से, लकडी से, मोम से, मिट्टी से, है ना, इसकी अलावे भी और बहुत सारे पधार्थ हैं, हाँ जी, तो हम बात करें थे कि हम बहुत से पधार्थों से मूर्तियों का निर्मान कर सकते ह जिसमें से कुछ आपको यहां पर देखने मिल गई हैं, तो करते क्या है, मूर्तियों में भी वही चित्रकार अपने भावनाओं को व्यक्त करता है, जैसे चित्र में करता है, वैसे मूर्तिकार मूर्तियों में करता है, तो आपके इस लेबस में जो मूर्तियां आपके अध पारिरिक श्रम से किसी बड़े से पत्थर को ढखेलने का प्रयास कर रहे हैं और किस चीट से ढखेल रहे हैं वो भी मोटी लकडी की बल्लियों से चित्र को अगर हम देखेंगे तो चित्रकार ने इन सभी मजदूरों को सिर्फ एक छोट आसा कपड़ा शरीर के नीचे जिसको हम लंगोट या लूंगी कह सकते हैं पहनाया हुआ है बाकी उसने इन मजदूरों को शरीर पर कोई कपड़ा नहीं पहनाया है जिससे कि हम देख सकें कि श्रम करते हुए इन मजदूरों के शरीर पर क्या परिवर्तन हो रहा है मतलब इनकी जो मास पेसिया इतने यथार्थवधी तरीके से यहाँ पर देवी प्रशादराय चौदरी जी ने दिखाई है यह आप में एक बहुत अधभुत एक मूर्तिशिल्प है यह और बिटा मैं इस मूर्तिशिल्प के बारे में थोड़ा सा आपको बताती हूँ तो यह मूर्तिशिल्प एक ही तरह के दो मूर्तिशिल्प है जो देवी प्रशादराय चौदरी जी ने बनाए है जिसमें की एक जो में मूर्तिशिल्प है यानि की जो उन्होंने पहले बनाया है वो रखा हुआ है मेरीन बीच चेननई के समुंत्र टट पर यानि की मेरीन पीच पर उन्होंने बना रखा है और फिर उसके बाद दूसरा जो ये मूर्तिशिल्प है उसकी स्थापना या उसको बनाया है उन्होंने रास्ट्र संग्राले नई दिल्ली के गेट के सामने मतलब जब हम एंटर करेंगे तो हमें ये मूर्तिशिल्प महाँ पर देखने के ल को उने बनाया है और रास्ट्र संग्राले नई दिली में हम इसको देख सकते हैं समकालीन आधुनिक दौर का ये मूर्तिशिल्प है और 1954 इस्वी में इस मूर्तिशिल्प का निर्मान किया है तो अपने मूल रूप में इस मूर्ति को यानि कि जो पहला मूर्ति शिल्फ है 1954 में मदरास के समुंदर के टट पर कांसे और सिमेंट के संयूजन से देवी प्रशादराय चौधरी ने इसको बनाया और इसकी एक प्रतिक्रती नई दिल्ली के दास्ट्रे आधुनिक कला संग्राले जैपुर हाउस नई दिल्ली के मुख्य द्वार पर स्थापित की गई है मूर्तिकार ने इस मूर्ति में परिक्ष्रमी श्रमिकों को श्रम के विजे के रूप में दिखाया है समू में कारेरत चारो श्रमिक को अलग-अलग मुद्राओं में एक विशाल चटान को लकडी की बल्लियों की सहायता से हटाने का प्रयास करते हुए दिखाया गया है परिनाम सुरूप मूर्तिकार ने श्रमिकों की मास्पेसियों पर पढ़ने वाले प्रभाव संकुचन एवं विस्तार को उनकी संपून शारिरिक सरचना के साथ खूबसूर्ती से प्रकट किया है इसके लिए उनके शरीर को वस्तर विहीन दिखाना विशे के अनुकूल है अताहा केवल कमर के नीचे छोटी लूंगी वस्तिर को कपड़े से ढखा हुआ दिखाया गया है अताहा ये श्रमिक अपने कारे को सफलता पूर्वक करने में सफल होते हैं और यही शर्ण इस मूर्ती की मूल भावना श्रम की विजय को दर्साता है तो दोस्तों ये था मूर्ती शिल्प का विवेशन अब जान लेते हैं एक पर देवी प्रशादराय चौदरी जी के बारे में तो देवी प्रशादराय चौदरी का जनम हुआ था 1899 में रंगपूर में और रंगपूर पढ़ता है बंगला देश में इन्होंने चो अपनी आरंबिक कला शिक्षा है वो अम निंदरनाटे गोर से सीखी यानि कि ये बंगाल शिली के कलाकार रह चुके हैं अम निंदरनाटे कोर्के शिश्य भी रह चुके है और लेकिन इनको पसंद नहीं आया पूराणिक विश्योंपर चितर बनाना उससे य इन्होंने मूर्ती शिल्प मतला मूर्ती बनाना स्टार्ट किया और इन्होंने अपनी मूर्ती शिल्पों में श्रमिकों की मास पेसियों को दिखाने में विशेशता प्राप्त की ठीक है देवी प्रशाद रह चौदरी को ललित कला अकादमी दिल्ली का अध्यक्ष बनाया ग भारत सरकार ने इनको पदम भूशन से भी सम्मानित किया तो दोस्तों अभी पहले आ गया है एक वर्ड पदम भूशन मैंने शायद पहले भी आपको बताया होगा किसी वीडियो में कि कला के छेतर में तीन सम्मान भारतिय सरकार के द्वारा दिये जाते हैं पदमश्री, पदमभूशन और पदमविभूशन सबसे छोटे क्रम में आता है पदमश्री फिर उसके बाद पदमभूशन और कला के शेतर में सर्वस्रे सम्मान होता है पदमविभूशन अब हम जान लेते हैं इनके कुछ चित्रों को तो वो है लेपचागल, ग्रीन और गोल्ड, निर्वान, ब्रिजन, दुर्गापूजा ये इनके द्वारा निर्मित कुछ अन्य क्रतियां है जिसमें इनोंने अलग-अलग माध्यमों में परियोग किया है और इनको बनाया है तो बेटा, ये थे देवी प्रशाद राय चौधरी और ये था उनका मूर्तिशिल्प श्रम की विजय है सामने इस वक्त जो मूर्तिशिल्प है वो है सान्थाल परिवार और इस मूर्तिशिल्प को बनाया है राम किंकर बैच ने राम किंकर बैच पहले आधुनिक भारते मूर्तिकार के तौर पर भी जाने जाते हैं जैसे कि अमरिता शेरगिल को पहली भारते आधुनिक महिला के तौर पर जाना जाता है इसी तरह से प्रथम आधुनिक मूर्तिकार राम किंकर बैच को जाना जाता है तो ये जो मूर्तिशिल्प है बिटा आप देख रहे हो ये बनाया गया है सिमेंट और कंक्रीट से क्योंकि बहुत ही जादा चीजों का आभाव राम किंकर जी के पास था तो इस कारण उन्होंने सबसे सस्ता और सरल माध्यम चुना अपनी मूर्तिओं के निर्मान के लिए और वो था सिमेंट और कंक्रीट मूर्तिशिल्प को अगर हम देखेंगे तो इसके अंदर हमें चार आकरतिया नजरा रही है एक तो है पुरुष एक है महिला एक है बच्चा और उसके साथ उनका कुद्धा ठीक है तो ये एक परिवार है जो एक इस्थान से दूसरे स्थान पर जा रहा है शायद एक जगा से दूसरी जगा विस्थापित हो रहा है तो ये पूरा का पूरा परिवार यहां पर रामकिंकर बैज ने चित्रत किया है मतलब मूर्ती के रूप में चित्रत किया है ठीक है तो जान लेते हैं थोड़ा सा इसके बारे में तो रामकिंकर बैज ने इस चित्र को बनाया सिमेंट और कांक्रीट से बनाया यह हम जान चुके हैं और यह रखा हुआ है शान्तिनी केतन पस्टिम मंगाल में बस इधर ही हम थोड़ा सा टाइम लेंगे मैंने आपको बताया था कि आपके बुक में जितने भी चाहे आप चितर पढ़ रहे हैं मूर्तिशल्प पढ़ रहे हैं चापा चितर पढ़ रहे हैं या ग्रंत ही क्यों न पढ़ रहे हैं वो सारे के सारे रखे हुए हैं रास्ट्रे संग्राले नहीं दिली में सिर्फ आपके दो चीजे यानि की दो चित्रिया दो क्रतिया ऐसी है जो राश्ट्र संग्ठाले में नहीं रखी हुई पहली तो ये हो गई शांतिनी के तन पस्चिम बंगाल दूसरी में कई बार आपको बता चुकी हूँ तो वो मैं आपके लिए होमवक छोड़ रहे हूँ दूसरी कौन सी क्रति है जो राश्ट्र संग्ठाले नहीं दिल्ली में नहीं रखी हुई आपके सेकेंड रम के स्लेबस में है तो वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे ठीक है और कब बना हैंगी समकाली नाधुनिक दौर में ही बना है और 1938 इश्वी में इस मूर्तिशिल्प को राम किंकर बैच ने बनाया है थोड़ी सी डेटेल इसकी देख लेते हैं तो सिमेंट और कंक्रीट से 1938 इश्वी में बनाया है शांति निकेतन पस्चिम बंगाल के प्रांगण में इस वक्ति ये स्थापित है और सांथाल परिवार में चार प्राणियों को दिखाया गया है एक पुरुष ने अपने कंधे पर सामान डोने के लिए बनाये गई बैंगी को उठा के रखा हुआ है उसके पिछले पढले में समान रखा है और अगले पढले में संतुले निस्थापित करने के लिए प्रेम पूर्वक उसने अपने बच्चे को बिठाया हुआ है साथ ही जो उसकी पतनी चल रही है उसके सिर पर समान रखा हुआ है उनके साथ एक कुत्ता भी दिखाया गया है जिसने अपना मुह खोला हुआ है इस मूर्ति में कोई शैलिगत विशेश्टा तो दिखाई नहीं पड़ती बलकि मूर्तिकार राम किंकर बैच ने इस सांथाल परिवार से प्रेड़ना लेकर उसके परिवेश वे दैनिक गतिविधी को इस मूर्ति के माध्यम से सरलतम रूप में प्रदर्शिप्त किया है जान लेते हैं राम किंकर बैच के बारे में थोड़ा सा तो राम किंकर बैच का जनम 1910 में बंगाल के बांकुड़ा अंचल में हुआ था गरीब परिवार में इनका जनम हुआ था चित्रकार या मूर्तिकार बनने के जनमजात गुण भी राम किंकर बैच में थे सीता एकसाइल नामक चित्र राम किंकर बैच ने 15 वर्ष की आयू में बनाया था और ये वाला चित्र जो था वो प्रवासी नामक पत्रिका में प्रकाशित होने के बाद इस चित्र को और चित्रकार दोनों को ख्याती मिली अच्छा वेटा प्रवासी नामक पत्रिका हमने इससे पहले पढ़ी है और मुझे यकीन है कि आपको याद होगी लेकिन फिर भी मैं एक बार बता दूँ कि 1907 में गंगिंदर नाट टेगोर ने इंडिन सोसाइटी ऑफ और इंडल आर्ट की स्थापना गरी थी और उस सोसाइटी की स्थापना गरने का मकसद था कि उस सोसाइटी के माध्यम से जो चितरकार सामने आएंगे और अपने चित्र ने इनको दिली की चित्र प्रद्रशनी में स्वन पदक भी दिलाया था राम किंकर बैच जी की शैली व्यक्तिगत और प्रकरती में अग्रगामी है इन्होंने अपनी मूर्तियों के लिए बालू, कंक्रीट, सिमेंट तथा मिट्टी कुमाध्यम बनाया क्योंकि ये सभी आ को हमें याद रखना चाहिए तो वो है सान्थाल परिवार, सुजाता हार्वेस्टर, गर्ल एंड डॉग, बाजार से वापसी जिसको इंगलिश में लिखा हुआ है रिटर्निंग फ्रॉम दा मार्केट तो ये इनकी कुछ प्रमुख कृतियां है तो दोस्तों आज पढ़ा हमने राम किंकर बैच को और उनके फ्रशिद मूर्तिशिल्फ सान्थाल परिवार को आशा करती हूँ पेटा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और इस वीडियो में जो हमवर्क मैंने दिया है उसे मत भूलना आपको मुझे क्या बताना है दूसरा दूसरी कृति ढूं जैसा कि आपको देख भी रही होगी इसकी सून और इस मूर्तिशिल्फ के मूर्तिकार का नाम है पीवी जान की रहा हूँ ठीक है तो इस मूर्तिशिल्फ को अगर हम ध्यान से देखें तो इन्होंने बना रखा है इसको कुछ तारोंक से कासे धातू से टीन से तार से साया हुआ है, इसके जो दोनों हाथ है, दोनों हाथ में आपको वीणा दिख रही है एक हाथ में आपको गदा दिख रही है, शंक दिख रहा है ठीक हैं तो यह सारी चीजों से मतलब इन्होंने गनेश को बनाया है यहां पर अब हम इसकी डिटेलिंग कर लेते हैं थ्यान च पीवी जान की राव इसके मूर्तिकार हैं, आक्सिक्रत टांबा, तीन, तार से इस मूर्तिशिल्प को उनों ने बनाया है, रास्ट र्यादु निकला संग्राले ने दिल्ली में रखी हुई है ये मूर्तिशिल्प, समकालिन दौर की है, और 1970-1980 के बीच में पीवी जान की र तिरत गनेश को खूबशूरत आकार दिया है, गनेश ची के दो हातों में वीना दिखाई गई है, वीना वादन करते दिखाया गया है, शेश हातों में आपको शंख, चक्र, गदा, पदम, धारन की उनको दिखाया गया है, मूर्ति में आकार की सुगर्ता, सुगर्ता होती ह कि सहायता से उत्करस्ट अलंकरण पेदक्षिन भारत की लोक कलाओं को पुनहर चीवित करने का प्रयास मूर्तिकार की अकांगशा इस मूर्तिशिल्प को देख करके प्रकट होती है तो इस मूर्ति में गतिशीलता के भाव को प्रकट किया गया है परंपरिक मूर्तियों से थ पोड़ा सालग आधुनिक्ता की विशेषता इस मूर्तिशिल्प को प्रदान की गई है जान लेते हैं पीवी जानकी राओजी के बारे में थोड़ा सा तो 1930 में मदरास में इनका जनम हुआ था आर्ट कॉलेज मदरास से इन्होंने फाइन आर्ट में मूर्ति कला और विविसाइक कला की डिगरिया ली थी और भगत की मूर्तियों रहसेवादी सिध्धानतों को यहां पर भगत की बात हो रही है किसकी पीवी जानकी राओगी तो इनकी जो मूर्तियों है वो सिध्धानतों को अभिव्यक्त करती हैं इनकी मुकृतियों की मुख्य विशेष्टा है कि एक दूसरे की और मुह करके ये मुर्तियां लगभाग खड़ी हुई होती हैं तांबे के पतले तारों से अलंकरत इन मुर्तियों को किया गया है इनकी कुछ प्रमुख जो दूसरी और जो इनकी दूसरी रचनाय है यानि चित्र है तो वो है मेडोनायन चाइल्ड और फ्लूट प्लेयर ठीक है ये इनकी कुछ प्रमुख क्रतियां है अब जो दूसरा मुर्तिशिल्प हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है अंसुनी चीखे और ये देखिए ये है वो मुर्त अमर्नात सहेकल और इस मुर्तिशिल्प में अगर आप देखो तो एक परिवार दिखाई दे रहा है हमें एक पुरुष है एक महिला है एक बच्चा है तीनों के तीनों बहुत जादा गरीब कुपोशन के सिकार और ऐसे त्रही माम करते हुए जैसे हर तरह से वो बिल्कुल परेशान है यहां ऐसा लग रहा है कि मनुश्य तो मनुश्य है इश्वर ने भी इमके उपर कोई कृपा नहीं रखी है तो यह तीनों ही मतलब ऐसे मुह से भी और यहां तक ही इमके जो शरीर है उस पर कपड़े भी मूर्तिकार ने से पहनाने का प्रयास नहीं किया है जान लेते हैं इस मूर्तिशिल्प के बारे में थोड़ा सा तो अनसुनी सीखे मूर्तिशिल्प का नम मूर्तिकार अमर्नाथ रहकल समकालीन आधुनिक गार का चित्र है कांसे धातु से बना है उन्निस सो अठावन ईश्वी में इस मूर्तिशिल्प को इन्होंने बनाया है औ यानि कि कांसे धातुसे बनी मूर्ती में एक ही परिवार के तीनों सदस्यों को यानि कि पिता को मा को और बच्चे को दरिद्रता और उससे उत्पन गहरी वेदना को प्रदर्शित करते हुए दिखाया है लंबी आकरतियां हैं खोकले पिछके हुए गाल है विक्रत चहरे हैं आकाश की और उठे हुए उनके आहाथ हैं जैसे चींक चीक कर कह रहे हूँ है इश्वर इस धरा पर तो हमारी कोई सुनने वाला है नहीं यहां शोशन है अन्याय है तता ब्रस्टाचार है जिसके वो शिकार है अब आप ही हैं जिसके भरोसे हमारा अस्तितु बचा है ऐसा क मूर्तिकार अमर्नाथ शैगल को भारत के राश्रपदी ने पुरसकार में सोने की पटिका भेट की इसी मूर्तिशिल्प पर तो देखे कितना फेमस मूर्तिशिल्प है यह थोड़ा सा जान लेते हैं अमर्नाथ शैगल ची के बारे में तो इनका जनम 1922 इश्वी में हुआ अम्बेलपुर एक जगा का नाम है जहां पर हुआ भारत पाकिस्तान बटवारे के बाद वो भारत आ गए और 1950 इश्वी में न्यू यॉर्क विश्वी विध्याले से कला में इन हुने मास्टर डिग्री ली ठीक है दिली के मॉडर्न स्कूल में अध्यापन का कार्य भी इन अमनाज शहगल दाशनिक हैं कवी हैं कलाकार हैं और इनकी बहुत सारी रचनाएं जो हैं अनग्विस्ट क्राइज ये कांसे से बनी हुई है और इन्होंने जो कवीता लिखी है वो है फ्लोटिंग क्राइज एंड अबाइस आफ लाइफ तो बिटा ये थे आपके दो मूर् चेप्टर और लास्ट मूर्तिशिल्प यही बेखतम होता है आशा करते हूं आपको वीडियो समझ आई होगी पूरा चेप्टर और यहां तक की पूरा स्लेबस अच्छे से समझ आया होगा तो बिटा प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर दें चैनल को भी सब्सक्राइब ज होलो को हो यहीडियों बिद्टर सब्सक्राइब सरे ओएके